Hello everyone, welcome to the Hudafshana recipes. तो आज की रेसिपी है chickenchangezi की बिल्कुल असली ऑथेंटिक रेसिपी। ऑथेंटिक रेसिपी इसलिए कह रही हूँ कि chickenchangezi का जो मेन खुशबू जो होती है और टेस्ट होता है, आम चिकन जो भी हम लोग बनाते हैं उससे हटके होता है और आपको ज़रूर पसंद आएगी क्योंकि इसका टेस्ट ऐसा होता है कि मेरे ख्याल से तो सबको पसंद आना चाहिए। तो जल्दी से मेरा वीडियो देखें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें क्योंकि मैं ऐसे ही लजीज वीडियो आप लोगों के लिए बनाती रहूँगी, तो प्लीज़ सपोर्ट करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। मैंने चिकन मंगाया था, ये वन के जी विद बोन चिकन था। आप बोनलेस भी ले सकते हैं as you wish, but bone वाला ज़्यादा अच्छा बनता है। तो फिर मैंने इसको मैरिनेशन की तैयारी करने के लिए मेन होता है दही। दही के, दही और चिकन का कॉम्बिनेशन तो बेस्ट है। तो दही एक कप ले लिया है, फिर उसमें लहसुन अदरक का पेस्ट टू टीस्पून है, टू टीस्पून मैंने ये रेड चिली पाउडर ले लिया था। ये कश्मीरी रेड चिली पाउडर है। कश्मीरी रेड चिली पाउडर अगर आपके पास अवेलेबल ना हो तो आप फूड कलर भी डाल सकते हैं, बहुत थोड़ा मिकदार में डालिएगा। ये चाट मसाला है। चाट मसाला मेरा होममेड है, मैं उसकी रेसिपी की लिंक शेयर कर दूँगी, आप यही चाट मसाला डालें। और नमक है, नमक हस्ब ज़ायका है। नमक हमको क्योंकि इसमें स्टार्टिंग में हम लोग डाल देंगे तो अच्छे से उसमें खुशबू अंदर तक पहुंच जाएगा। तेल डाला है मैंने, मैं सरसों का तेल यूज़ करती हूँ। तो बहुत से लोगों की गलतफहमी होती है कि सरसों का तेल महकेगा, उसकी खुशबू आती है, ऐसा कुछ नहीं होता है, बट कोई बात नहीं, आप रिफाइंड तेल यूज़ करिए। उसके बाद मैंने लेमन वाटर डाल दिया था। लेमन वाटर डालने से क्या होता है, जो चिकन होता है उसमें जो जब पकेगा तो वो हार्ड नहीं होगा, बहुत जूसी चिकन रेडी होता है। अगर आप कभी भी अंदाज़ा लगाना चाहते हैं तो आप विदाउट लेमन के आप यूज़ करेंगे तो आपको ये जूसी चिकन नहीं मिलेगा। तो मैंने ये प्याज ले ली थी, दो से तीन गांठी वैसे आपको चिकन में यूज़ करनी है। मैंने थोड़ा ज़्यादा फ्राई करा था क्योंकि मैंने थोड़ा राइस के लिए भी इससे निकालना था, तो टेंशन ना लें कि ये तीन से ज़्यादा दिख रही है, बट तीन गांठी प्याज आप लेंगे वन के जी चिकन में, ओके। फिर उसको बिल्कुल हल्का सा शैलो फ्राई कर लिया है, फिर उसको मैंने पीस लिया है ठंडा करके। अब उसी मिक्सर जार में जिसमें मैंने प्याज को पीसा है, उसी में मैंने काजू डाल दिए हैं दस से बारह और ये दूध डाल दूँगी। काजू और दूध से बिल्कुल शाही टेस्ट और खुशबू, जब आप बनाएंगे वो तो तभी आपको पता चलेगा। मैं तो सिर्फ बता सकती हूँ कि कितना लाजवाब इसका टेस्ट होता है। तो ये रही प्याज पिसी हुई और ये रहा काजू का पेस्ट पिसा हुआ। अब इसको हम साइड में रख देते हैं और तेल में हमें घी डालना है। घी से जो फ्लेवर होता है बेस्ट हो जाता है। फिर चिकन की पीसेस को बारी-बारी करके सारे चिकन को दो से तीन बार में मेरा पूरा चिकन फ्राई हुआ था। तो ये फर्स्ट लेयर मेरी ये है। फिर उसके बाद कम से कम तीन पाँच चार से पाँच सेकेंड मोस्टली रख लगता है। अलट पलट के हमको इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है और फिर उसको निकाल के साइड में रख देंगे। अभी इससे तेल को थोड़ा हिफाजत में साइड में रखेंगे क्योंकि ये भी हमारा ग्रेवी में यूज़ होने वाला है।
क्योंकि अब हम थोड़ा सा इसके लिए फ्रेश ऑयल लेने वाले हैं कढ़ाई में, क्योंकि थोड़ा सा फ्रेश तड़का मारना है। थोड़ा ही से तेल लें आप, एक टेबल स्पून बहुत होता है। फिर उसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिया है और इसको जैसे ही एकदम चटकने लगे वैसे ही टमाटो प्यूरी, मैंने टमाटर पीस के रख लिए थे। कम से कम एक कप टमाटो प्यूरी, यानी कि दो बड़े टमाटर अगर आप लेंगे रेड रेड से तो खट्टे नहीं होने चाहिए, ये ध्यान दीजिएगा, बहुत खट्टे आपको टमाटर नहीं लेने हैं, थोड़ा सा टमाटर नॉर्मल लेना है। फिर उसको हम लोग तलेंगे दो दो मिनट तक आप टमाटर को फ्राई करेंगे। फिर उसके बाद ये प्याज का पेस्ट चला गया है, फिर जो मैंने पीसा था, फिर ये गरम मसाला पाउडर इसमें टू टीस्पून मैंने डाल दिया है। अब इसमें धनिया पाउडर जाएगा, ये कोरिएंडर पाउडर जो होता है ये टू टीस्पून ये भी मैंने डाल दिया है। अब इसमें थोड़ा सा ये मैंने स्पेशल कोरिएंडर पाउडर ये अलग से है, थोड़ा सा भुना हुआ फ्रेश मैंने डाला हुआ है। तो आपने वो बाहर का भी मैंने थोड़ा सा डाला था, थोड़ा सा मैंने मैंने ऐसा भून करके पीस लिया था, उसको भी मैंने डाल दिया। तो उससे खुशबू बहुत ही खिल करके आती है, क्योंकि ताज़े धनिया जो भुना पिसा होता है ना उसकी बात ही अलग होती है। फिर इसमें काजू का पेस्ट मैंने डाल दिया है और बहुत ही अच्छा एकदम टेक्सचर ये हमारा मसाला तैयार हो रहा है। अब इसको थोड़ी देर के लिए हम घुमाते रहेंगे और दो से तीन मिनट के लिए इसको पकाएंगे और फिर उसके बाद ये फ्राइड चिकन में डाल देंगे। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, आप लोग इंशाल्लाह इसको ज़रूर ट्राई करें। और प्लीज़ मेरे चैनल को और मेरी बहन के चैनल को यानी कि hudafshana recipes को और हुज़ैमी ज़ायका को ज़रूर फॉलो करें, क्योंकि हम लोग बहुत दिलो जिगर जान से मैं एकदम मेहनत कर रहे हैं, तो उसका फल हमको सब्सक्राइबर के रूप में मिलना चाहिए। और बेल आइकन दबाना ना भूलें प्लीज़। तो अब ये मलाई डाल चुके हैं हम लोग। मलाई डालने से क्या होता है, जो तीखापन होता है, खट्टापन होता है, ये सब एक लेवल में आ जाती है, यानी कि टेस्ट दुगना हो जाता है। तो आप बाहर की मलाई डालें तो ठीक है, मैंने तो घर की डाल दी थी, मेरे पास जमी रखी थी। और चार से पाँच मिनट के लिए फिर से ढक्कन लगाने के बाद पका देंगे, फिर गार्निश कर देंगे थोड़े से हरे धनिए के साथ में। अब इसको आप नान के साथ खाएं, इसको चपाती के साथ खाएं, इसको पाव के साथ खाएं, जिस या आप चावल की रोटी के साथ खाएं और भी बेहतर है। तो जिस तरीके से आपको खाना है आप खा सकते हैं। तो मेरा ये chickenchangezi तो तैयार हो गया है और ढेर सारी हमारी बातें भी हो गई हैं। मैं फिर से आपसे कहना चाहूँगी, हम लोग इंस्टाग्राम पर भी अवेलेबल हैं, यूट्यूब में भी अवेलेबल हैं और फेसबुक में भी अवेलेबल हैं। तो प्लीज़, और सेम नाम है hudafshana recipes और हुज़ैमी ज़ायका, तो आप जाएं, फॉलो करें हमारे पेजेस को और लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और थैंक यू, इंशाल्लाह आपको ये रेसिपी पसंद आए, कमेंट करें। Thank you, thank you.